Hello everyone, very welcome. So guys, PhD admission का notification आया है। गाइस, यह notification गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से आया है। सो, सबसे पहले सीटें देख लेते हैं किन सब्जेक्ट में कितनी सीटें अवेलेबल हैं। सो गाइस, यहाँ पर इस यूनिवर्सिटी में बहुत सारी सीटें अवेलेबल हैं। देखिए इन सारे सब्जेक्ट में सीटें अवेलेबल हैं। देखिए जैसा कि बॉटनी में यहाँ पर एक सौ उनसठ सीटें हैं, यानी कि एक सौ उनसठ सीटें यहाँ पर अवेलेबल हैं। और इसी तरह से गाइस देखिए केमिस्ट्री में दो सौ पाँच सीटें अवेलेबल हैं, दो सौ पाँच सीटें अवेलेबल हैं। गाइस जिस तरह से इस यूनिवर्सिटी में सारे सब्जेक्ट्स में सीटें अवेलेबल हैं, तो इस तरह से बम्पर सीटें किसी भी यूनिवर्सिटी में नहीं प्रोवाइड किया जाता है। सो गाइस देखिए यहाँ पर Geography में देखिए Geography में एक सौ बावन सीटें अवेलेबल हैं। Geography में होम साइंस में दस सीटें, सबसे ज़्यादा सीटें Geography में हैं गाइस। देखिए केमिस्ट्री में है और भी बहुत सारे सब्जेक्ट हैं गाइस। देखिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग में यहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में एक सौ सात सीट, एक सौ सात सीटें अवेलेबल हैं। देखिए एक सौ साठ सीटें गाइस। इसी तरह से बहुत सारे सब्जेक्ट में यहाँ पर सीटें अवेलेबल हैं। जूलॉजी में तिरानवे, तिरानवे सीट अवेलेबल है, तिरानवे। सो गाइस एजुकेशन में अड़तालीस सीटें अवेलेबल हैं। इसी तरह से गाइस देखिए यहाँ पर बिजनेस इकोनॉमिक, बिजनेस इकोनॉमिक्स में उनतीस सीटें अवेलेबल हैं और बैंकिंग फाइनेंस में ग्यारह सीटें, कंप्यूटर मैनेजमेंट में इकसठ सीटें अवेलेबल हैं। सो गाइस सभी सब्जेक्ट में यहाँ पर सीटें अवेलेबल हैं। इंग्लिश में देखिए गाइस यहाँ पर एक सौ तेईस सीटें अवेलेबल हैं। इंग्लिश में एक सौ तेईस सीटें अवेलेबल हैं। सो गाइस इसी तरह से सारे सब्जेक्ट में सीटें अवेलेबल हैं। अब देखते हैं गाइस यहाँ पर इसकी जो लास्ट डेट है कब से कब तक है। तो देखिए जो इसकी लास्ट डेट है यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, इसकी जो लास्ट डेट है देखिए तीस सितंबर इसकी लास्ट डेट है, तीस सितंबर को। और जो फॉर्म सबमिट होना स्टार्ट हुआ था पंद्रह सितंबर से एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट होना स्टार्ट हो गया था, यानी कि अभी आपके पास समय है, वन वीक से ज़्यादा आपके पास समय है। आप अपना एंट्रेंस एप्लीकेशन सब फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। और जो आपका exam होगा देखिए सिक्स नवंबर को आपका exam होगा, यानी कि छः नवंबर को आपका exam होगा। जो रिजल्ट आएगा देखिए दस नवंबर तक आपका रिजल्ट आएगा, दस नवंबर तक आपका रिजल्ट आएगा। यहाँ पर टेंटेटिव डेट दी हुई है। सो गाइस अब बात करते हैं किस यूनिवर्सिटी में एप्लीकेशन फॉर्म आए हैं। देखिए गाइस सावित्री बाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी जो कि पुणे में लोकेटेड है, यह यूनिवर्सिटी एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है और यहाँ पर PhD admission का notification आया है, PhD entrance examination दो हज़ार बाईस।
देखिए गाइस, जो यहाँ पर पासिंग का क्राइटेरिया रखा हुआ है, पासिंग का यहाँ पर क्राइटेरिया रखा हुआ है। देखिए जो एससी से आते हैं, एससी कैटेगरी से जो स्टूडेंट्स आते हैं, रिजर्वेशन में जो स्टूडेंट्स हैं जिनको रिजर्वेशन मिलता है, रिजर्वेशन प्रोवाइड होता है, उनके लिए 45 मार्क्स यहाँ पर पासिंग का रखा हुआ है कि 45% में आप पास होंगे। और देखिए जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनको 55, सॉरी, 50% मार्क्स में, 50% यानी कि 50% मार्क्स में पासिंग रखा हुआ है। जो आपका एंट्रेंस टेस्ट एग्जाम होगा सीबीटी मोड में होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर बेस होगा, सीबीटी मोड में होगा। सो गाइस अब बात करते हैं, देखिए यहाँ पर जो जिनका जो एंट्रेंस एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करेंगे उनके मास्टर में देखिए 55% मार्क्स होना अनिवार्य है। और जो कैटेगरी से है उनका उनको फाइव देखिए फाइव परसेंट का यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया हुआ है, यानी कि 50% मार्क्स होना उनका अनिवार्य है जिनका कैटेगरी से आते हैं, जिनको रिजर्वेशन मिलता है। गाइस देखिए अब बात करते हैं जिनको जिनके पास UGC NET है। देखिए जिनके पास UGC NET है, यूजीसी UGC NET है, सीएसआईआर है, UGC NET है और जीआरएफ है। देखिए उनको क्या करना है, अपना रजिस्ट्रेशन करना है। उनका एंट्रेंस टेस्ट एग्जाम नहीं होगा, डायरेक्टली इंटरव्यू होगा और यहाँ पर फेलोशिप भी प्रोवाइड किया जाएगा। सो गाइस यहाँ पर देखिए जो फीस का दिया हुआ है, जो जनरल जनरल कैटेगरी से हैं उनका एक हज़ार रुपये फीस है। जो रिजर्वेशन है एससी से आते हैं, एससी कैटेगरी से, उनका सात सौ पचास रुपये फीस है। गाइस यहाँ पर देखिए जो अपेयरिंग में अपना फॉर्म सबमिट करेंगे जितने भी स्टूडेंट्स, उनकी फीस जनरल में आठ सौ है। और देखिए जो एससी कैटेगरी से आते हैं रिजर्वेशन कैटेगरी से, उनका सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है, यानी कि छः सौ रुपये है। जो भी फीस आप सबमिट करेंगे डेबिट कार्ड नेट बैंकिंग के अकॉर्डिंग आप अपना फीस सबमिट करेंगे। गाइस देखिए यहाँ पर देखिए आपका जो यहाँ पर दिया हुआ है सीटें मैंने आपको बता दी है और देखिए यहाँ पर बाकी सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। सो गाइस देखिए यदि आपको अपना फॉर्म सबमिट करना है तो देखिए डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है, आप यहाँ से अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। गाइस एक बात बताना मैं आपको भूल गया हूँ, वो मैं आपको यहाँ पर मेंशन कर लेता हूँ। जो आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा उसमें 100 मार्क्स का होगा और 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 50 आपके सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे और 50 आपके रिसर्च मेथोलॉजी से पूछे जाएंगे।
सो गाइस, डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है, आप यहाँ से अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। और गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आपको इस तरह की इंफॉर्मेशन मिलती रहे। और शेयर जरूर कीजिए। देखिए आप शेयर नहीं करते हो, अपने फ्रेंड्स में, दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए ताकि उनको भी इंफॉर्मेशन मालूम पड़े, उनको मालूम हो कि इस चैनल पर भी इंफॉर्मेशन दी जाती है। सो गाइस देखिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और इस इंफॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।